नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
HCL take का लाभ 10% बढ़ा, 12 रुपए का देगी लाभांश। और वाडिया समूह की एयरलाइंस गो फर्स्ट अब बिकने जा रही है, नए मालिक के साथ उड़ान भरेगी गो फर्स्ट।
भारी कर्ज और नकदी संकट से जूझ रही वाडिया समूह की एयरलाइंस गो फर्स्ट अब बिकने जा रही है। कंपनी ने आर्थिक संकट से निकलने के लिए कई कोशिशें की, लेकिन सफल नहीं हो सकी।
इंजन की तकनीकी खामी और नकदी संकट के चलते 3 मई से गो फर्स्ट की सभी उड़ानें खड़ी है। अब लग रहा है कि ये विमान नए मालिक के साथ ही टेक ऑफ करेगी। दरअसल दिवालिया प्रक्रिया से गुजर रही गो फर्स्ट बिकने जा रही है। इस कंपनी को खरीदने के लिए बड़े बड़े नाम सामने आ रहे हैं। इस रेस में जिंदल पावर लिमिटेड सबसे आगे है। रिपोर्ट के मुताबिक जिंदल पावर ने इसके लिए रुचि की अभिव्यक्ति यानी EOI जमा किया है। Bureau report, INBCN news.
देश की दूसरी सबसे बड़ी सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी इंफोसिस का चालू वित्त वर्ष 2023 और 24 की दूसरी तिमाही जुलाई सितंबर में शुद्ध लाभ सालाना आधार पर 3.1% बढ़कर 6,215 करोड़ रुपए रहा।
कंपनी का पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि में शुद्ध लाभ 6,026 करोड़ रुपए रहा था। इंफोसिस की आय तिमाही में 6.7% बढ़कर 38,994 करोड़ रुपए रही। इंफोसिस के CEO Salil Parekh ने कहा कि सभी कार्य क्षेत्रों और भौगोलिक क्षेत्रों में दूसरी तिमाही में हमने सबसे अधिक 7.7 अरब अमेरिकी डॉलर के सौदे किए हैं। पारेख ने कहा कि यह कंपनी की ग्राहकों की बढ़ती जरूरतों के लिए प्रासंगिक बने रहने और आगे बढ़ने की क्षमता का एक प्रमाण है। कंपनी ने वित्त वर्ष 2023 और 24 के लिए आय वृद्धि अनुमान को 1 से 3.5% से घटाकर 1 से 2.5% कर दिया है। Bureau report, INBCN news.
देश की तीसरी बड़ी IT company HCL technologies का एकीकृत शुद्ध लाभ चालू वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में 10% बढ़कर 3,833 करोड़ रुपए रहा।
बीते वित्त वर्ष के समान तिमाही में कंपनी का शुद्ध लाभ 3,487 करोड़ रुपए रहा था, जबकि तिमाही में कुल आय 8% बढ़कर 26,672 करोड़ रुपए रही, जो सितंबर 2022 में 24,686 करोड़ रुपए रही थी। कंपनी ने 12 रुपए प्रति शेयर का अंतरिम लाभांश भी घोषित किया है, जिसके लिए रिकॉर्ड तिथि 20 अक्टूबर 2023 रखी गई है। HCL के नतीजे देश की सबसे बड़ी कंपनियां TCS और इंफोसिस की तुलना में बेहतर रहे हैं। TCS और इंफोसिस के लाभ में वृद्धि कम हुई है। Bureau report, INBCN news.
भारत में B2B यानी business to business e commerce की प्रमुख company Rocking Deal Circular Economy Limited ने अतिरिक्त इन्वेंट्री की सोर्सिंग के लिए एक साथ 30 ब्रांडेड कंपनियों के साथ साझेदारी की है, जिनमें home appliances, apparels, kitchenware, speaker, mobile accessories, footwear brand शामिल है।
जिन बड़ी ब्रांडेड कंपनियों के साथ साझेदारी की गई है उनमें Samsung, Thomson, MI, LG, Goato, Salora, Symphony, Zara, Nike, Reebok, Campus, Sony, boAt, Gizmore, OnePlus जैसे बड़े ब्रांड शामिल हैं। इसके अलावा कंपनी ने अतिरिक्त इन्वेंट्री और ओपन बॉक्स उत्पादों की सोर्सिंग के लिए स्नैपडील, फ्लिपकार्ट और अमेजॉन से भी हाथ मिलाया है। Bureau report, INBCN news.
सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी राइट्स लिमिटेड को नवरत्न का दर्जा मिल गया है। कंपनी ने गुरुवार को यह जानकारी दी।
इंजीनियरिंग और परामर्श कंपनी ने बीएसई को बताया कि रेल मंत्रालय से राइट्स को नवरत्न का दर्जा देने के प्रस्ताव पर विचार करने के बाद सरकार ने इसे मंजूरी दे दी है। नवरत्न का दर्जा शीर्ष प्रदर्शन करने वाले केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यमों को दिया जाता है। विगत कुछ वर्षों से राइट्स की विकास गति तेज रही है। Bureau report, INBCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
HCL take का लाभ 10% बढ़ा, 12 रुपए का देगी लाभांश। और वाडिया समूह की एयरलाइंस गो फर्स्ट अब बिकने जा रही है, नए मालिक के साथ उड़ान भरेगी गो फर्स्ट।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए INBCN news. नमस्कार।